नमस्कार, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं RAD Network. इस वक्त हम मौजूद हैं bihar vidhan sabha परिसर में। आज विधानसभा में तमाम कमेटियों की बैठक हुई, जिसमें तमाम कमेटी के जो सदस्य हैं विधायक, वो इसमें हिस्सा लेने पहुंचे। इसी कड़ी में दानापुर से विधायक ritlal yadav भी यहां विधानसभा पहुंचे और इस दौरान मीडिया से बातचीत में ritlal yadav ने लालू प्रसाद यादव की तबीयत को लेकर ताज़ा अपडेट दिया और उन्होंने कहा कि वे अभी दिल्ली से लौटे हैं और उनकी तबीयत स्थिर है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि रिम्स में उनका बेहतर अगर इलाज होता तो रिम्स के डॉक्टर जो पैनल्स है वो उन्हें एम्स नहीं भेजता। बेहतर इलाज नहीं होने की वजह से ही उन्हें एम्स भेजा गया है। आइए हम आपको सुनाते हैं कि ritlal yadav ने और क्या कुछ कहा है।
हम लोग रिकॉर्ड उस वक्त तोड़ेंगे जब हमारे पार्टी के
मिलेगा, रुकना, एक मिनट बाइट करके बताते हैं।
अभिभावक, गार्जियन, सुप्रीमो माननीय श्री लालू प्रसाद यादव जी का तबीयत खराब है और ऐसे ऐसे स्थिति में जो उनका जो कार्यक्रम था, गैर हाजिरी में हम लोग चाहेंगे कि रिकॉर्ड तोड़ काम करें।
लेकिन नीतीश कुमार ने जब ह्यूमन चेन बनाया तो सरकार का पूरा सिस्टम लगा था, सारी व्यवस्थाएं थी। लगता है कि महागठबंधन के सभी घटक दल मिलकर के उतना बड़ा रिकॉर्ड स्थापित कर पाएंगे? तेजस्वी जी अभी तक आए नहीं हैं पटना।
धीरू भाई अंबानी के यहाँ खाना पकता है, क्या हमारे गरीब झोपड़ी में जो रहते हैं उनके यहाँ खाना नहीं पकता है? खाना पकता है। तो जिनके पास जो जिस तरह का सुविधा रहता है, सिस्टम रहता है, उसी के अनुसार अपना कार्यक्रम करना चाहते हैं और सफल बनाने के उद्देश्य से ही आगे बढ़ते हैं।
सरकार के कामकाजों को लेकर के क्या कहेंगे? खासतौर पर यदि हम बात करें दानापुर के आपके क्षेत्र की, तो उन समस्याओं पर सरकार क्या कितनी गंभीर है?
हम दानापुर की जो प्रतिनिधित्व कर रही थी विगत पंद्रह सोलह साल से, उनसे काफ़ी जनता वहाँ का ममहर था, कष्ट में था। उनका आचरण, उनका कार्य क्रियाकलाप जो था, उससे काफ़ी लोग दुखी हैं और उसी दुखी के कारण हमें मौका दिया गया है और हम उनका कार्यक्रम जो है पूर्ण रूप से करने की इच्छा रखते हैं और आगे हम लोग लोगों का जो चाहत है, अपेक्षा है जनता का, उसी के अनुकूल चलना भी चाह रहे हैं और चल भी रहे हैं।
लेकिन अधिकारी आपका फ़ोन नहीं उठा रहे थे, स्थानीय अधिकारी। आपने जल निकासी को लेकर भी कई मुद्दा उठाया, लेकिन अधिकारी आपका फ़ोन ही नहीं उठा रहे हैं, तो कैसे आप मुद्दे को सुलझाएंगे नीतीश राज में?
अधिकारी कल तक फ़ोन नहीं उठाते थे, जो वहाँ का सिस्टम बना करके रखा गया था।
उसी के अनुरूप अधिकारी भी चलते थे और अधिकारी को पता था कि हमको उसी के रूप में चलना था, लेकिन उनको ये खास पता नहीं था कि जिस रूप में अगला व्यक्ति था उस रूप का ये आदमी है नहीं। उनको घर में चाहिए जगह, घूंघट में रहने की जगह चाहिए था, लेकिन ये व्यक्ति को घर नहीं चाहिए, न घूंघट चाहिए, न छत चाहिए, इनको सिर्फ आसमान और ज़मीन चाहिए। जहाँ पे जाए जिस रूप में काम मिलेगा वहाँ काम करने की इच्छा रखते हैं और रखेंगे भी।
आप बात सुन रहे हैं अधिकारी आपका?
क्यों नहीं, जरूरत पड़ेगा तो बात सुनेगा।
सरकार के कामकाज से आप कितना प्रभावित हैं? नीतीश कुमार से कितना प्रभावित हैं? क्या लगता है कि काम हो रहा है या नहीं हो रहा है?
देखिए, हम पूरे बिहार के नेता हैं नहीं, हम तो अपने जगह के नेता हैं। हम छोटा मोटा एक कार्यकर्ता हैं पार्टी का। मेरा जो क्रियाकलाप है, कार्यक्रम जो है, हम चाहते हैं कि मेरा कार्यक्रम हो और लोग से अपेक्षा भी करते हैं कि आप हमको मदद कीजिए और मदद के अनुसार मेरा काम हो। अभी तक हमने उस टाइप का नहीं देखा है जो अधिकारी लोग मेरा काम नहीं किया है।
लेकिन सर आप कह रहे हैं कि आप छोटा सा कार्यकर्ता हैं, लेकिन आप जो है दानापुर से निकलकर सभी क्षेत्रों में जाते हैं, हर दिन भ्रमण करते हैं, नौबतपुर हो गया, बीटा हो गया, पालीगंज हो गया, सोनपुर, हर हफ्ता आपका कार्यक्रम लगता है, तो कहीं ना कहीं आप बड़ा बनने की तरफ जा रहे हैं।
न कभी हम बड़ा होता है कोई आदमी, न बड़ा कोई बनना चाहता है। अब बनना चाहता भी है, सपना को रखना कोई गुनाह नहीं है। बनना तो और बनाना तो जनता के हाथ में है।
लालू जी के इलाज को लेकर के सवाल किए खड़े किए जा रहे हैं कि उनका इलाज सही तरीके से नहीं किया जा रहा है, तो इस पर कुछ कहना आप?
इलाज जहां नहीं हो रहा था वहां से उनको ट्रांसफ़र करके दिल्ली एम्स में भेजा गया है। वहां के इलाज से हम संतुष्ट हैं। हम गए भी थे वहां पर और चार दिन रह करके निरीक्षण करके आए हैं, देखे भी हैं, डॉक्टर से भी परामर्श लिए हैं, वहाँ के सिक्योरिटी से भी परामर्श लिए हैं। कोई भी सिक्योरिटी के द्वारा एक भी व्यक्ति परिंदा पर, जिसको कहा जाता है कि पर नहीं मार सकता, उसी रूप में एक भी परिंदा पर नहीं मारता है। किसी आदमी से मुलाकात नहीं होता वहाँ पे और डॉक्टर के जो भी परामर्श है उसी के अनुसार वो अपना चल रहे हैं और उनके साथ जो भी स्थिति है यथावत ही बनी हुई है,
तो लालू जी की लालू जी की तबीयत कैसी है? आप मतलब चार दिन रह कर आए हैं, तो लालू जी के बारे में बिहार की जनता को क्या बताना चाहेंगे?
ये यथावत बनी हुई है और हम ऊपर वाला से दुआ करेंगे जल्दी से जल्दी स्वस्थ होकर वो घर पे आ जाए।
Thank you.